हेलो गाइस यार कैसे आप सभी लोग? आज की वीडियो में हम दोबारा से आ चुके हैं minecraft खेलने के लिए, वो भी वन ब्लॉक। तो वन ब्लॉक का एपिसोड ये भाई टू होने वाला है। और भाई मैंने पिछली वीडियो में बहुत लोगों से पूछा था, ठीक है, कि लाइक बहुत लोगों ने पूछा गया भाई, मैं पूछा था वीडियो में कि आपको वन ब्लॉक का सीरीज लाइक सेकंड एपिसोड चाहिए, क्योंकि यार भाई मुझे लिटरली फ़र्स्ट एपिसोड लाइक खेलने में इतना मजा नहीं आया, ठीक है। बट जब मैंने भाई इतने बंदों की देखी तो अभी यार मैं सेकंड एपिसोड बनाने वाला हूँ, तो इतना भाई आप देखना आज क्रेजी चीज बना देंगे ना। आज हम तो दो बिल्ड बनाने वाले हैं। तो अभी यार वीडियो को सबसे पहले तो यार जिसने भी लाइक, लाइक नहीं किया लाइक कर दो, और सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दो भाई। पता नहीं यार भाई आप इसको बिना दिखाए यार लाइक सब्सक्राइब क्यों नहीं करते। ये देखो भाई कितना ग्राफ हमारा डाउन है सब्सक्राइब करने वालों को, सिर्फ सात परसेंट बंदों ने सब्सक्राइब किया है, तो सब्सक्राइब कर दो। और मैं आपको बता दूं कि आज की वीडियो में हम बनाने वाले एक मस्त सा storage room और एक भाई xp farm. तो चलो फटाफट से अभी वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई यार अभी storage room को बनाने के लिए थोड़ा सा हम सामान इकट्ठा करते हैं। और भाई storage room बनाने की जिम्मेवारी मेरी ए, अरे यार ये देखो भाई, ये ना है भाई दोस्त लोग ऐसी हरकतों से भाई कभी बाज नहीं आएंगे जब आप लोग दोस्तों के साथ खेलते हो। ये देखो भाई, अच्छा भला यार पेड़ काट रहा था, नीचे से आकर बंदे ने तोड़ दी wood, ठीक है। देखो भाई हरकतें देखो यार दोस्तों की। तो कृपया करके भाई सावधान रहे, सतर्क रहे जब आप दोस्तों के साथ खेलते हो ऐसी चीजों के होने के लिए। ये बंदे भाई नीचे से तोड़कर आपको वॉइड में भी गिरा सकते हैं, ठीक है। चलो यार अभी हम ना थोड़ा सा अपना लाइक सामान इकट्ठा करना शुरू करते हैं। और भाई ये देखो हरकतों से बाज नहीं आएंगे भाई कभी भी दोस्त आपके ना, कभी हरकतों से भाई बाज नहीं आएंगे। वो देखो यार नीचे खड़ा है भाई, वो देखने लाइक खड़ा है वो कि मैं कब ये ऊपर मुंह करे wood तोड़े, कब मैं इसकी wood तोड़ू, ठीक है, नीचे पैर वाली। तो देख सकते हो भाई कि बहुत मेहनत में मैं, बहुत मुशक्कत में मैं काम कर रहा हूँ। और हाँ भाई तो आज यार हम थोड़ा सा ना, मेरे दोस्त ने ये आइडिया इसका ही था कि थोड़ा सा आइलैंड टाइप बनाएंगे, लाइक ये मेन आइलैंड होगा हमारा, और लाइक जो भी बिल्ड बनाएंगे लाइक xp farm हमारा ना उधर को हाथ निकलता हुआ लाइक ऐसा कुछ लाइक बहुत सुंदर लगेगा भाई। आप जुड़ जुड़े रहें बस हमारे साथ भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इतनी मस्त मस्त चीजें चीजें करेंगे ना अभी तो यार मुझे वन ब्लॉक में मजा आने लगा लिटरल भाई। तो अभी थोड़ा सा हम सामान इकट्ठा करते हैं और भाई थोड़ी सी मैं आपको तभी मिलता हूँ जब हम नींव रखेंगे हमारे स्टोरेज फार्म की। यार अभी मैंने ना थोड़ा सा यहाँ पर एरिया एक्सपेंड कर दिया है, तो ताकि यार हमको लाइक दिक्कत ना हो जब हम अपना स्टोरेज लाइक स्टोरेज फार्म कही जा रहा हूँ भाई मैं, पता नहीं यार क्या मुंह में चढ़ा हुआ है। लाइक जब हम अपना storage room बनाएंगे, ठीक है भाई, अच्छा सा बनाएंगे, एकदम बढ़िया बनाएंगे। और भाई इसकी खासियत ये होने वाली है, ठीक है, लाइक यार लाइक हम बनाते होते हैं भाई नॉर्मल लाइक सुंदर सुंदर ब्लॉक्स में, बट मैं अभी बनाने वाला हूँ लाइक जो।
ये सुंदर भी होगा भाई, आप आखिर में देखना इसका फाइनल रिजल्ट, ठीक है। ये सुंदर भी होगा, बट इसको मैं बनाने वाला हूँ जो जो ब्लॉक यार यूज नहीं आएंगे कभी, ठीक है। लाइक minecraft में कॉबलस्टोन यूज आता है तो उस उससे भी नहीं भाई, जो ब्लॉक यूज नहीं आएंगे और भाई सुंदर भी इतना बना दूंगा आप देखते रह जाओगे। तो चलो अभी थोड़ी सी इसकी मेजरमेंट करनी शुरू करते हैं भाई। इसकी हमारे लाइक जो हमारा storage room है इसकी चौड़ाई होगी यार फाइव ब्लॉक्स, और इसकी लंबाई रखेंगे भाई हम सेवन ब्लॉक्स, ठीक है। और इसकी हाइट भाई पांच ब्लॉक रखेंगे, ठीक है। तो लाइक नीचे से तो एक ब्लॉक पर छत आ जाएगी, अगर हम चार ब्लॉक करेंगे तो फिर समझ रहे हो ना भाई, तो ऐसी मेजरमेंट होगी, आपको कर कर ही दिखाऊंगा। और ये देखो इसके सामने ऐसे कर कर, और ये वाले यार ये ना लाइक इसमें wood यूज होगी, ठीक है। ये यूजफुल ब्लॉक होता है wood, ठीक है। और नीचे यार हमारे स्लैब लगे हुए हैं तो इसलिए वाटर नहीं डला डल रहा, हमारा एमएलजी नहीं हो रहा। तो, तो यार अभी मैं इसमें यूज करने वाला हूँ डायरॉइड्स। तो इसका भाई लाइक हम ऐसा कुछ बना देंगे। तो आप सोच रहे हो कि यार ये क्या चीज है, ठीक है। तो ये भाई इतना यूज नहीं आता, ठीक है, हमारा ब्लॉक, बट ये दिखना का भाई इतना भी लाइक अच्छा होता है, ठीक होता है। लाइक बिल्ड में अगर आप इसको सही से यूज करोगे तो यार ये दिखने का मस्त होता है, ठीक है ब्लॉक। और इसके बीच में भाई मैं थोड़े थोड़े जगह पर ना कॉबलस्टोन लगाने वाला हूँ, ठीक है। तो सीधा नहीं, लाइक ऐसे थोड़ी थोड़ी कहीं पर जगह पर लाइक इसको छोड़ देंगे, और ये वाला गलती से लग गया इसको तोड़ देते हैं। तो आप सोच रहे हो कि यार लाइक ऐसा क्यों, तो भाई अगर इसको हम सीधा लगा देंगे तो सारा ही भाई वॉल इसकी वो बना देंगे डायरोइड्स, डाई, डायोराइट्स की, डायोराइट, ठीक है। और सॉरी भाई प्रोनाउंस गलती से हो गया था। तो डायोराइट्स की हम सारी वॉल बना देंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। और ये देखो भाई लाइक अगर हम ऐसे कुछ कॉबलस्टोन इसमें लाइक ऐसे कर कर लगा देंगे, और भाई वो पता नहीं कहाँ वर्ल्ड के बाहर गिरी जा रहा है। तो ऐसे कुछ कॉबलस्टोन कर कर, और नीचे भाई हमें यहाँ पर wood लगानी पड़ेगी। सॉरी यार थोड़ी सी लाइक मिस मेजरमेंट होगी और wood लगानी मैं नीचे भूल गया। तो यहाँ पर भाई देख रहे होगे कि ऐसे हमारी ना लाइक वॉल सी ऐसी हमारी फ्रेम होगी। तो अभी यार मुझे थोड़ा टाइम देना, एक फ्रेम तो लाइक आपने देख ली, और मैं अभी को आपको ना थोड़ा सा फ्रेम और इंटीरियर थोड़ा सा भाई पूरा नहीं, बस फ्रेम बनाकर आपको दो मिनट में मिलता हूँ। तो भाई यार ये देखो हमारी इसकी फ्रेम बनकर रेडी है। और भाई आप सोच रही हो कि इतना लाइक इसमें यार लाइक इतना छोटा सा आपको storage room का क्या फायदा। भाई दिक्कत पता कब होती है, जब हम चेस्टों में ना बिना देख के देखे लाइक बिना सीधा हम सामान फेंक देते हैं। तो हम इसको ना भाई ऐसे असेंबल करेंगे, लाइक आइटम सॉर्टर तो भाई नहीं बन सकता, ठीक है, अभी आपको पता ही है आइटम सॉर्टर अभी नहीं बन सकता, ठीक है, उतने क्योंकि हमारे पास चीजें भी नहीं है। और भाई वन ब्लॉक में फालतू में इतना खर्च नहीं करते होते, ठीक है, रिसोर्सेज को। तो तभी मैं यूजलेस ब्लॉक्स का ही इस्तेमाल कर रहा हूँ, ठीक है, जो लाइक यूज नहीं आएंगे, बट इसको सुंदर इतना बना दूंगा ना, धीरे धीरे देखते जाओ। तो मैं ये कह रहा था कि हम इसको ना असेंबल ऐसा कर देंगे लाइक एक एक चेस्ट पर नाम लिख देंगे लाइक इसमें सीड आएँगे, इसमें sapling ठीक है, और माइनिंग वाले रिसोर्सेज और नॉर्मल बिल्डिंग ब्लॉक और भाई प्लांट लाइक ऐसा कुछ हम कर देंगे। तो देखना भाई कितनी कम storage यूज होगी। लाइक wood wood वाले सेक्शन में आएगा लाइक कोई भी लाइक फेंस वगैरह जो wood से बनती है, ठीक है, जिसके नाम आगे लाइक ओक स्प्रूस कुछ भी, बस उसके लगना चाहिए wood होना चाहिए, ठीक है, तो वो उस सेक्शन में आएगा। तो हमारी ऐसी ही कुछ फ्रेम बनकर रेडी है। और इसकी फ्लोरिंग भाई मैं सोच रहा हूँ कि स्प्रूस लॉक से ही कर देते हैं तो ही बेटर होगा। लाइक दिखाता हूँ। और सेंटर में भाई मैं एक मस्त सी और चीज करने वाला हूँ। और यार यहाँ पर सेंटर में ना एक खिड़की रख देंगे, क्योंकि यार साइड में हमारी डबल चेस्ट आने वाली है, ठीक है, वो भी टेढ़ी कर कर, तो बहुत चेस्टेस हो जाएंगी इसमें, तो ऐसा कोई दिक्कत की बात नहीं है कि कम चेस्ट होंगी। और आप सोच रहे हो कि इसका फेस भाई खुला क्यों है, मैं भाई आखिर में रुको यार एक मस्त चीज चीज करेंगे। तो आप सोच रहे हो कि यार मस्त मस्त कही यार, बट क्या करेगा ये, वेट करो यार आखिर तक वीडियो को देखा करो यार, मजा आए, आप मजा आ जाएगा भाई आपको। तो यार इसके गेट को थोड़ा सा हम ऐसा लगेंगे और यहाँ पर ट्रैप डोर वगैरह लगा देंगे और एक ब्लॉक यार ऐसे करते हैं, बट यार एक स्टेयर रखते हैं ना, इन दोनों को तोड़ देते हैं। तो इसको लाइक साइड पर हम ए, भाई ऐसे लगा देते हैं इसको यार। आ, यार कैसे भाई अच्छा लगेगा, मैं यार अभी खुद यार कंफ्यूज हो चुका हूँ। सेंटर में एक एक लगा देते हैं ताकि हमारा चढ़ने का हो जाएगा, और साइड पर लाइक सेंटर की एक ही जगह होगी हमारी चलने की, ठीक है, वहां पर। और यहाँ पर अभी ट्रैप डोर लगाते हैं तो इसको सजाते भी हैं, ठीक है, ट्रैप डोर यहाँ पर बनाकर लगाते हैं। ट्रैप डोर की भाई रेसिपी भूल गया, और अच्छा ऐसे होती है, ओके अच्छा वो तो ठीक है भाई, तीन ऊपर तीन नीचे। और अगर हम यहाँ पर ऐसे लाइक हमारे पास थोड़ी सी कमी है यहाँ पर प्लैंक्स की, तो प्लैंक्स को निकाल लेते निकाल लेते हैं। और भाई हमारे यहाँ पर सिक्स ट्रैप डोर हो चुके हैं, ठीक है, इतने बहुत होंगे यार। सबसे पहले तो हम ऐसे लगाएंगे यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे कर कर, और बीच में लैंटर्न लगा देंगे, ठीक है। तो अभी यहाँ पर ऐसे कर कर इसको बंद कर देते हैं और नीचे स्लैब लगा देते हैं एक भाई। और भाई मैं सोच रहा हूँ कि यार यहाँ पर भी भाई ऐसे कर दें, अच्छा लगेगा, ठीक है। आ, अभी यहाँ पर नीचे लगा देते हैं, ठीक है, तो ऊपर की बजाय भाई नीचे ट्रैप डोर अच्छा लग रहा है, ठीक है, वहां पर गलत लग गया तो इसको तोड़ देते हैं हम अपनी एक्स से, और इसको लगा देंगे हम नीचे, और नीचे लगाकर बंद कर देंगे। तो ये देखो ये हमारी ऐसी ही कुछ एंट्री बढ़िया लग रही है, ठीक है। तो अभी ये खुला नहीं होगा, आपको दिखाऊंगा आगे मैं, चेस्ट यहाँ पर रिमूव करेंगे। और अभी हमारा आ जाता है भाई इसका छत का काम, तो इसकी रूफ को कंप्लीट करते हैं और बहुत सुंदर रूफ बनाएंगे। तो चलो इसकी रूफ को भी अभी कंप्लीट करते हैं।
तो भाई मैं इसकी रूफ को कंप्लीट करने के लिए आ चुका हूँ और साइड में मैंने थोड़ी सी डर्ट की स्टेयर्स लगा दी थी ताकि हमको ऊपर चढ़ने में दिक्कत ना हो और सामान भाई पता नहीं यार क्यों नीचे गिरी जा रहा है। तो अभी इसीलिए भाई मैंने ये स्टेयर्स लगाई हैं और भाई मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा सा ना डर्ट ले लेते हैं बिल्डिंग ब्लॉक के लिए ताकि यार हमको ना लाइक यहाँ पर बिल्ड करना आसान होगा और हमें यार दिख भी जाएगा सामने से लाइक कैसा लगता है। तो इसको भाई मैं विलेजर के घर की तरह नहीं बनाने वाला हूँ, ठीक है? तो इसको देखो यार अभी दिखाता हूँ आपको, एक ब्लॉक ऐसे लगेगा स्प्रूस का लॉक प्लैंक और फिर स्लैब ऐसे ऊपर जाएँगी, ठीक है? तो ये थोड़ा सा भाई लाइक आपको दिख जाएगा यार कैसा मजेदार सा होने वाला है, सिंपल नहीं होने वाला ये। और यहाँ पर एक हम प्लैंक लगा देते हैं और प्लैंक के साइड में एक स्लैब लगाएंगे स्प्रूस की, ठीक है? रंग बिरंगा मत बना देना यार, बहुत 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 यार वो बहुत यार वो ना अजीब सा लगता है, ठीक है? रंग बिरंगा मत बना देना, ऐसे बनाना, ठीक है? तो अभी सेंटर में एक ब्लॉक को ऐसे लगाकर ऐसे ऊपर को उठा देंगे, ठीक है इसको। और लुक देखते हैं, हाँ यार भाई बढ़िया आ रही है। और अगर ना जब ना ये ये पूरा बन गया तब इसकी लुक देखना, अब इसकी लुक देख लो, ठीक है? जब ये पूरा बन गया ना तो तो इसकी लुक देखना। तो ऐसा सेम हमें पीछे बनाना पड़ेगा और छत को भी यार लाइक रूफ को भी इसकी कवर करना पड़ेगा हमको। तो भाई यार इसकी रूफ को भी हम स्लैब से ही कवर करेंगे। और चलो भाई स्लैब हमारी हो चुकी है खत्म और अभी और लेकर आते हैं। तो अभी यार इसमें यार wood बहुत ज्यादा यूज होने वाली है, ठीक है? लाइक बिल्ड के लिए उतनी यार wood नहीं यूज होगी जितना भाई लाइक इसके इसमें ना chest भरने के लिए यूज होगी। भाई आप यार सोच सकती हो, लाइक आप सोच रहे हो कि इतना छोटा सा इसमें क्या chest आएंगी, भाई आप वेट करो देखना भाई इस हिसाब से मैं chest लगाऊंगा, ये लाइक storage की इसमें कोई कमी नहीं होने वाली। और इसको अरेंज इतनी अच्छी तरह से करेंगे ना भाई, लाइक आपको मैंने पहले ही बताया था सामान की कमी कैसे होती है। अगर हम भाई लाइक ऐसे फेंक सामान को, ठीक है, chest में हम सारा भाई कूड़ा कबाड़ा लाइक एक chest में भाई सब कुछ हम डाल देते हैं, ठीक है।
फेंक देते हैं भाई कोई
तो ऊपर देखो, अबे भाई वो तो यार xp farm उसका भाई बहुत ही अच्छे तरीके से बन रहा है भाई। क्लैपिंग कर देते हैं भाई के लिए थोड़ी सी। और यहाँ पर भाई हम कुछ ऐसे तरीके से स्लैब्स लगाने वाले हैं, तो ये भाई कनेक्ट होंगी पीछे तक जाकर, ठीक है। और स्लैब्स की हमें कमी पड़ रही है तो भाई बहुत सारी स्लैब्स बनाते हैं हम, ताकि यार हमारा पूरा लाइक कोई कमी ना पड़े। लाइक मुझे लगता है कि थर्टी सेवन स्लैब्स में भाई काम हो जाना चाहिए, ठीक है हमारा। और इसको तो यार नीचे से लगा देंगे ऐसे कर कर। तो पहले यार अभी देखो यार अभी कितनी डिफरेंट लुक आ रही है, ठीक है। और यहाँ पर तो हम नहीं करेंगे, ठीक है। तो ब्रो वाटर रखो यार भाई, अच्छा कोई नहीं कोई नहीं भाई, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज पर लगा हुआ है भाई, इसलिए वाटर रखेंगे भाई। तो यहाँ पर स्लैब्स पर तो यार खैर नहीं रख पाएंगे वाटर। हाँ इस पर ना डर्ट लगाकर हम वाटर रख देते हैं। तो स्लैब्स पर, हाँ यार भाई स्लैब्स पर पता नहीं यार क्या दिक्कत होती है, इसमें रख नहीं पाते। तो यहाँ पर वाटर डाल देते हैं। ले भाई कूद, छलांग मार, छलांग मार, शाबाश भाई, लौंडा बढ़िया कर रहा है यार, वो तो बढ़िया कर रहा है भाई, हमें भी थोड़ा सा बढ़िया करना पड़ेगा। wood भाई यार मेरे पास तो खुद भाई wood के यार लाइक कमी पड़ी हुई है, तो देखते हैं भाई उस chest में होगी यार, उठा लेंगे भाई, मेरा देख लेगा भाई अपने आप, वो chest में हाथ मार लेगा। तो अभी यार ये आखिरी स्लैब से भाई हमारी रूफ हो चुकी है पूरी कंप्लीट, और इसको यार काम बचता है अभी डेकोरेशन, और डेकोरेशन से भाई देखना कितना मस्त बना दूंगा यार, आप देखते जाओ भाई। आपको भाई के बिल्ड पर शक है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो भाई tree house की वीडियो देख लेना, ठीक है। तो अभी इसमें भाई chest भरेंगे तो उसमें भाई बहुत लाइक टाइम जाने वाला, तो मैं सिंपल अभी आपको दिखा देता हूँ। तो हमारी भाई ऐसे chest होने वाली है सामने तक, ठीक है। तो देख सकते हो कि कितनी यहाँ पर chest होगी और भाई कितना यहाँ पर लाइक सामान हम रख सकते हैं, ठीक है। टॉर्च टॉर्चेस तो भाई बहुत आए, ले यार तू भाई खुश रहे भाई, याद रखेगा यार अपने भाई को। तो ये देखो हम आधी आधी कर टॉर्च फेंक देते हैं, क्योंकि यार xp farm बनाना है उसमें यार बहुत टॉर्चेस की जरूरत है, और भाई मुझे यहाँ पर भी जरूरत है, तो मैंने सारी नहीं फेंकी, ठीक है। तो हमारे यार ऐसे ऐसे कर कर ना हमारे यहाँ पर chest लगने वाली है, तो सोच लो भाई कितनी chest हमारी यहाँ पर लगेगी, तो उसमें भाई बहुत टाइम जाने वाला है। तो अभी मैं सीधे आपको chest लगाकर ही मिलता हूँ। यार अभी मैं wood इकट्ठा कर रहा था और आपके भाई पर हो चुका है स्लाइम का अटैक, और इन्होंने भाई मुझे चारों तरफ से घेर लिया। और इसको भाई तो यार तुम्हें बताता हूँ, वेट करो। और भाई बहुत अच्छी बात होगी क्योंकि यार हमें आगे वाले बिल्ड्स में इसकी हमें हमें ना इसकी जरूरत पड़ सकती है, लाइक जो यार स्लाइम है, ठीक है, स्लाइम बॉल बॉल्स की, ठीक है। तो इसको भी chest में संभाल कर रख देंगे उस भाई की, भाई पहली chest में बहुत सामान है, और जब हम ये storage room बनाने के ना तो हमें बहुत आसानी हो जाएगी chest में लाइक सामान। अबे भाई ये क्या, मेंढक ने मार दी स्लाइम भाई, मेंढक ने स्लाइम मार दी रे। अबे कहीं तो गैंगस्टर वैंगस्टर तो नहीं है भाई, मेंढक ने भाई स्लाइम कैसे मार दी रे भाई। अगर यार मैं भाई हैरान हूँ यार, मुझे बताना भाई कमेंट्स में करना, बताना कि मेंढक नहीं मारी है भाई। यार मुझे तो यार मेंढक ने भाई स्लाइम मार दी। भाई हमारा storage room अभी होने वाला कंप्लीट, आखिरी थ्री हमें chest लगानी है इसमें। तो ये देखो भाई हमारा कितना लाइक बड़ा, भाई मैं मुझे पता है यार ये थो, थोड़ा सा छोटा है, ठीक है, अंदर लाइक जाने के लिए, बट यार उसी के साथ हमारे पास यार जितने लाइक मैंने, आप वो भी तो देखो यार यूजलेस चीजों से भाई ये बनाया है। तो इतना तो यार थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज हमें करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर एक क्राफ्टिंग टेबल लगा देते हैं और इस वाले लॉक को तोड़कर, ठीक है। और ये अगर आपको नहीं पता ये चेरी के हैं, ठीक है। चेरी को मैंने स्ट्रिप कर दिया तो ये ऐसे दिख रहे हैं भाई, वरना ये साइड से ब्लैक से होते हैं। तो यहाँ पर से हम अभी फर्नेस निकाल लेते हैं और यार क्या हाथ से यार wood से तोड़ो, ऐसे एक्स के एक्स से तोड़ते हैं। और ये देखो भाई कोई बंदे ने अगर यार यहाँ पर सामान है तो यहाँ पर कुक भी कर सकता है फूड वगैरह, और वहां पर लाइक क्राफ्टिंग टेबल को भी लाइक कुछ बना सकता है, ठीक है। storage room में ऐसी चीजों की जरूरत होती है तो मैंने वहां पर ऐसी लगा दी। तो यार अभी मैं ना इसे इसके लाइक चारों तरफ मैं फेंसिंग करने वाला हूँ, वो भी यार सिंपल फेंसिंग नहीं, मैं करूंगा यार फेंसिंग ट्रैप डोर गेट से, और ट्रैप डोर गेट कह दिया भाई, सिंपल wood के गेट से। और देखना भाई कितनी अच्छी फेंसिंग करूंगा। और थोड़ा सा भी भाई ना मैं आपको सामान इकट्ठा फेंसिंग का कर कर लाइक उसके बीच में मैं इसकी वॉल्स भी यूज करूंगा कॉबलस्टोन की। तो चलो अभी फटाफट से हम फेंसिंग करनी शुरू करते हैं। तो भाई यार मुझे याद है कि फेंसिंग से पहले क्यों ना भाई थोड़ी बहुत इसकी सजावट करी जाए। और फेंसिंग भी भाई इसलिए जरूरी है क्योंकि यार ये आप देख सकते हो कि इसका डोर ओपन है, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे भाई मैं ट्रैप डोर लगाने वाला हूँ ऊपर भी, और इसको खोल देते हैं और भाई नीचे भी, ताकि यार थोड़ी सी ना लाइक हैवी पिलर्स वाली फील आए इसमें से। तो यहाँ पर भी ट्रैप डोर लगा देते हैं और इसको बंद कर देते हैं, और ऊपर ऐसे ही लगा देते हैं, यहाँ पर भी बंद कर देते हैं। और यहाँ पर भाई सामने मैंने बैरल्स के ऊपर ना स्टेयर्स लगा दी थी, तो ये भी भाई अच्छा लगता है, ठीक है। तो देख सकते हो कि भाई बहुत लाइक अच्छी फील आ रही है अभी से ही बिना फैंसी करे हमारे। तो यार हाँ भाई अच्छा लग रहा है ट्रैप डोर से। और थोड़ी बहुत डेकोरेशन तो भाई फेंसिंग के साथ साथ भी करते जाएंगे। और यहाँ पर भाई नहीं यार, यहाँ पर नहीं ट्रैप डोर वगैरह हमारे अच्छे लगेंगे, ये तो ऐसे ही रहने देते हैं ना। हाँ भाई नहीं, ये ऐसे ही रहने देते हैं हम। तो अभी थोड़ा सा ना फेंसिंग करने शुरू करते हैं। तो भाई हम ऐसे फेंसिंग करने वाले हैं, लाइक यहाँ पर अगर लाइक देख, देखो आ, यार यहाँ पर ठीक लगेगी ना। तो यहाँ पर हमने ये लगा दिया और तीन हमारे गेट लग गए। और ये देखो भाई कितना प्यारा लग रहा है, एक बीच में ऊपर है और दो लाइक साइड वाले नीचे है, और यहाँ पर हमारी वॉल लगी। तो चारों तरफ ऐसे इसी तरीके से भाई फैंसी करने वाले। और यार ये थोड़ी सी गलत होगी ना, हमारी वॉल यहाँ पर लगनी थी भाई, हमने गलत लगा दी। इसको तोड़ते हैं फटाफट से। तो अभी भाई आपको ना तो फेंसिंग या पूरा इसको कंप्लीट कर कर भाई मिलता हूँ। देखना यार कितना सुंदर बना देंगे। इसको थोड़ा सा कर देते हैं ऐसे भाई पीछे की तरफ, क्योंकि यार ये गलत बन गया, ठीक है। तो अभी मैं आपको फार्म बना लाइक storage room बनाकर भाई पूरा कंप्लीट कर कर मिलता हूँ।
तो भाई हमारा storage room बनकर पूरा तैयार है और ये देखो साइन बोर्ड भी लगा दिया और इनको कलर भी डाल दिया जैसा कि यार न्यू अपडेट में आया था। और साइड से अभी भाई मैंने ना थोड़ी सी और डेकोरेशन कर दी है, ठीक है। मुझे बताना कि कौन सी डेकोरेशन है, थोड़ी सी है बट डेकोरेशन करी है, ठीक है मैंने यहाँ पर से भाई लाइक आप नीचे भी नहीं गिर सकते, ठीक है। तो ये देखो भाई अंदर हमने लाइक ये मेरे फ्रेंड ने लगा दी थी यहाँ पर सारे भाई, उसको काम लाइक अपने आप ही लगा दिए भाई उसने। तो यहाँ पर साइन बोर्ड जिसमें wood रखनी है, लाइक जिसमें सीड वगैरह रखने हैं। तो भाई जो मेन एंट्री है वो मैंने चेरी के गेट से बनाई है। और भाई देखो यार मुझे बताओ यार कैसा रेट करो यार इसको, लाइक कैसा लगा। और हाँ भाई यार ये थी यार आज की वीडियो। अगर आपको भाई वीडियो अच्छी लगी तो मुझे लगता है कि अच्छी लगी होगी, ठीक है, क्योंकि यार बहुत यार मैंने बहुत लाइक मन से बनाया लिटरली ये storage room भाई मैंने मन से बनाया। बताना यार मुझे वीडियो आपको कैसी लगी, और जिसने भी अभी तक भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो उसको चैनल को सब्सक्राइब कर दो भाई। और मुझे ये storage room बताना कि आपको कैसा लगा, तो इसकी मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। खैर यार आपने देख लिया होगा कि कैसा बनाया मैंने, लाइक क्या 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 चीजों से बनाया, ठीक है। तो मुझे बताना कि ये कैसा लगा आपको storage room. और भाई वो देखो यार कितना बड़ा भाई wood का यूज कर कर लाइक यार हमारे पास इतने ब्लॉक्स नहीं है तो wood का लाइक wood हमारे पास बहुत है, इसलिए मैंने wood का यूज उसने भाई मेरे भाई ने लाइक मेरे फ्रेंड ने wood का यूज कर लिया। और मुझे यार ये storage room बताना, ठीक है, कैसा लगा। मुझे तो भाई बहुत ही अच्छा लगा। और अंदर भाई इसके बहुत सामान ना सॉर्ट कर कर रखा जाएगा, ठीक है। आइटम सॉर्टर तो नहीं है बट सीड ऐसे साइन बोर्ड लगाए हुए सीड जो लाइक माइनिंग से सामान मिलता है, mining resources, building blocks, wood, ऐसा सब हम सामान रखेंगे। इससे भाई हमारी स्पेस भी कम लेगा ये स्टोरेज लाइक रूम chest, और भाई सामान भी हमारा बहुत ज्यादा हम इसमें रख देंगे। तो I hope यार आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम मिलते हैं एक और अगली नई मजेदार सी वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.